Hello students, good morning. Standard 3rd subject EVS. Chapter number 23 beautiful clothes मतलब कि सुंदर कपड़े। Sajida is a small girl. Sajida कैसी लड़की है? स्मॉल गर्ल मतलब छोटी सी लड़की है। She has one older sister. उसे एक बड़ी बहन है। Who gave her a very beautiful dupatta. उसकी जो बड़ी बहन है उसने सजीदा को एक बहुत ही सुंदर दुपट्टा दिया था। It had beautiful embroidery with mirror work on it. और जो दुपट्टा है उसके ऊपर ब्यूटीफुल एम्ब्रॉयडरी मतलब कि सुंदर कढ़ाई है और उसके ऊपर मिरर वर्क है मतलब कांच का काम किया हुआ है। After finishing dinner Sajida try to wear the dupatta different ways. After dinner मतलब कि रात का खाना खाने के बाद सजीदा जो उसकी सिस्टर ने उसको दुपट्टा गिफ्ट किया था उसको अलग अलग तरीके से वो पहनने को ट्राई कर रही थी। Soon she got tired playing with the dupatta and fell asleep wearing it. अभी वो दुपट्टे से खेलते खेलते थक गई थी तो फिर उसने क्या किया, दुपट्टा ओढ़कर ही वो दुपट्टा लेकर ही वो सो गई थी। दुपट्टा पहने ही वो क्या हो गई थी, सो गई थी। She was thinking about the dupatta even in the dream. और वो सपने में भी अपने दुपट्टे के बारे में ही सोच रही थी। How would such a beautiful dupatta have been made. और वो क्या सोच रही थी कि इतना सुंदर दुपट्टा कैसे बनता होगा। How would such a beautiful dupatta have been made, कि इतना सुंदर दुपट्टा कैसे बनता होगा। तो आप यहाँ पर पिक्चर में देख सकते हो कि सजीदा है और वो सो गई है सजीदा। और सजीदा क्या कर रही है, उसने जो दुपट्टा उसकी सिस्टर ने उसको गिफ्ट किया था वो दुपट्टा लेकर ही वो सो गई है और उसके जो ड्रीम है उसमें भी वो क्या सोच रही है कि ये दुपट्टा कैसे बनता होगा, इसके बारे में वो सोच रही है। Next, think and write. How was Sajida's dupatta made. Sajida का दुपट्टा कैसे बना होगा। Sajida's dupatta was made by craftsman who first print the design on it with the help of a machine. तो सबसे पहले दुपट्टे के ऊपर क्या बनी होगी, जो उसकी डिज़ाइन है उसकी प्रिंट बनाई गई होगी। किसके द्वारा, तो क्राफ्टमैन के थ्रू प्रिंट बनाई गई होगी और वो प्रिंट मशीन के मदद से बनाई होगी।
And then must have done the embroidery and stuck the small mirrors on it. और फिर प्रिंट होने के बाद उसके ऊपर एम्ब्रॉयडरी की गई होगी और जो छोटे छोटे मिरर्स है उसके ऊपर स्टक मतलब कि लगाए गए होंगे। Next, take a dupatta or a long piece of unstitched cloth, drape it different ways. In how many ways could you wear it? तो यहाँ पर क्या क्वेश्चन है कि आपको एक दुपट्टा लेना है या फिर long piece of unstitch cloth मतलब कि बिना सिया हुआ एक कपड़ा लेना है और उसे ड्रैप करना है अलग अलग तरीके से। तो आप कितनी तरीके से उसको पहन सकते हैं वो आपको देखना है। सो a dupatta or a long piece of unstitched cloth can be worn in many ways. तो आप कितने तरीके से उसको पहन सकते हैं? तो हम उसको बहुत सारे तरीके से पहन सकते हैं। A dupatta or long piece of unstitched cloth can be worn in many ways. बहुत सारे तरीके से हम उसे पहन सकते हैं। Next, did anyone wear it like a lungi or use it as a turban? In what other ways was the cloth worn? फिर नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि आपने जो दुपट्टा या फिर लॉन्ग पीस ऑफ क्लोथ लिया है उसको आप लुंगी की तरह पहन सकते हो या फिर टर्बन की तरह उसे माथे पर लगा सकते हो। In what other ways was the cloth worn? और कौन से कौन से तरीके से दूसरे अलग तरीके से आप क्लोथ को पहन सकते हो। So yes, three four of my friends wore it like a lungi और use it as a turban. तो हाँ, हम उसे एज अ टर्बन या फिर एज अ लुंगी पहन सकते हैं। The other ways in which it could be worn are like a sari और लाइक अ धोती। और दूसरे तरीके कौन से हैं, उसको हम एज अ साड़ी भी यूज़ कर सकते हैं या फिर लाइक धोती भी हम उसे पहन सकते हैं। Next, look for any clothes in your house. What different do you find in its texture, its color and designs? Note it down. तो यहाँ पर क्वेश्चन क्या है कि look for my clothes in your house. आपके क्लोथ्स देखने हैं, एनी क्लोथ्स जो भी आपके घर में है उसे देखने हैं। What difference do you find in its texture, its colour and design. Design, colour और टेक्सचर में क्या क्या अलग अलग तफावत है वो आपको देखना है और नोट डाउन करना है और लिखना है। सो स्टूडेंट्स, यहाँ पर आप आपके कपड़ों के हिसाब से लिख सकते हो।
चलो नेम ऑफ क्लोथ्स। तो सबसे पहले कॉटन क्लोथ। कॉटन क्लोथ में टेक्सचर क्या है? टी शर्ट और shirt. Colour red, coffee, black and white. और डिज़ाइंस क्या है? स्मॉल चेक्स। जो भी डिज़ाइन आपके कपड़ों की हो वो आप यहाँ पर लिख सकते हो। Next, next name of cloth is nylon and the texture is sari. Colour is red और green. You can write any colour which is your cloth, you can write their color. Okay. Large designs with flowers and leaves. Next, terry cotton t-shirt और shirt. Color is blue and large checks. Design क्या है? बड़ी बड़ी चेक्स है, large checks. Cotton matty. Trousers white, black, blue colour and plain, no design. उसमें कोई भी डिज़ाइन नहीं है तो क्या लिखना है? Plain. Next is khadi. Kurta और लहंगा, ब्लू और white colour, small checks and big checks दोनों हैं, स्मॉल चेक्स के भी है और बिग चेक्स के भी है। Next is silk, salwar suit और दुपट्टा और ब्लैंकेट, मल्टी कलर्ड का है और small large thick designs. Next is woollen clothes. Woollen clothes मतलब जो विंटर में हम गर्म कपड़े पहनते हैं उसे कहते हैं woollen clothes. So it is sweater, colour white, red, green. जो भी कलर आपके स्वेटर का हो वो आप यहाँ पर लिख सकते हो। Various patterns and designs. Next is denim, trousers, jeans और पैंट्स, कलर इज ब्लू और ब्लैक, प्लेन, नो डिज़ाइंस। अगर कोई भी डिज़ाइन नहीं है तो आप लोगों को लिख देना है कि plain, no design. Next, look at thick clothes और सैक केयरफुली। आप लोगों को क्या करना है, जो थिक क्लोथ हो या फिर सैक, सैक मतलब क्या होता है स्टूडेंट्स, जो बोरी होती है उसे क्या कहते हैं, sack. Can you see threads running along its length and breadth. क्या आप उसकी लेंथ और ब्रेथ में जो भी थ्रेड्स वहाँ पर चलते हैं वो आप देख सकते हो? तो yes, I can see threads running along the length and breadth of a thick cloth और a sack when I look it carefully. जब भी हम उसको ध्यान से देखते हो तो इसके ऊपर जो लेंथ और ब्रेथ में जो भी धागे लगाए गए हैं वो हम इजीली देख सकते हैं। Next question, you will find a similar pattern if you see any piece of cloth closely. फिर नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि क्या आप सिमिलर पैटर्न दूसरे कोई क्लोथ्स में देख सकते हो अगर आप उसे क्लोजली देखोगे तो।
तो क्या आप देख सकते हो? You will find a similar pattern. क्या आप वैसी ही सेम पैटर्न आपके क्लोथ्स में देख सकते हो? तो यस, हम देख सकते हैं, we can see that pattern. Next, you can also weave paper in a similar way. तो आप इसी तरह से सेम पेपर को भी वीव कर सकते हो, मतलब पेपर भी ऐसे ही सेम पैटर्न से बना सकते हो, पेपर में भी इस तरीके की पैटर्न बना सकते हैं। तो आपको क्या करना है कि दो अलग-अलग पेपर्स लेने हैं, फिर उसमें वर्टिकल लाइंस ड्रॉ करनी है एक पेपर में और दूसरे पेपर में हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करनी है। फिर उसे जिस तरीके से आपने पेपर में ड्रॉ किया है उसी तरीके से कट करना है। Cut both the papers along the mark line. जहाँ तक आपने लाइन ड्रॉ की है वहीं तक आप लोगों को कट करना है और आप लोगों को ध्यान रखना है कि पूरा पेपर कट ना हो जाए, कि पूरे पेपर को सेपरेट नहीं करना है, हमें ऊपर थोड़ी सी जगह बाकी रखनी है। Place one paper above the other along the edges as shown in the picture. Stick the edges. कैसे करना है आप लोगों को, लाइक देखो यहाँ पर पूरी तरह से कट नहीं करना है, आप लोगों को यहाँ तक ही कट करना है, यहाँ तक पूरा पेपर कट नहीं करना है। और दूसरा जो पेपर है उसे इस तरीके से कट करना है, यहीं तक कट करना है। जैसे कि मैंने यहाँ पर ड्रॉ किया है उसी तरीके से आप लोगों को पेपर को कट करना है। और फिर क्या करना है, weave the strips to make a mat. Mat बनाने के लिए पेपर को उसी तरीके से वीव करना है। Paste tapes और a paper border at the edges so that the mat does not open up. और फिर पूरा वीविंग होने के बाद आप लोगों को पेपर को क्या करना है, स्टिक कर देना है, चिपका देना है। नेक्स्ट, यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने जो अभी मेथड बताई वही सेम मेथड यहाँ पर है। तो look at this method, weaving paper. Take two papers of different colours. तो आप यहाँ पर देख सकते हो अलग-अलग डिफरेंट पेपर के डिफरेंट कलर के दो पेपर है। Make vertical lines on the paper and horizontal line on the other. एक पेपर में आप लोगों को वर्टिकल लाइन बनानी है और दूसरे में हॉरिजॉन्टल लाइन बनानी है। Cut both the papers along the mark line. Mark line तक आप लोगों को कट करना है। आप पिक्चर में देख सकते हो कि पूरा पेपर कट नहीं किया गया है, जहाँ तक मार्क लाइन है वहीं तक पेपर को कट किया गया है।
Take care the strip should not get completely separated. आप लोगों को ध्यान रखना है कि पूरी पट्टी कट ना हो जाए। Next, paper one sorry place one paper above the other along the edges as shown in the picture in colour, stick the edges. तो आप यहाँ पर देख सकते हो ये वाले पिक्चर में कि जो पेपर है उसको एक दूसरे के एजेस में ऐसे रखना है जैसे कि पिक्चर में बताया गया है। इस तरीके से आप लोगों को बनाना है और फिर उसकी जो एजेस है उसको क्या कर देना है, हमें स्टिक कर देना है। Now weave the strips to make a mat. Paste tapes और paper border at the edges so that the mat does not get open. क्या करना है, पेस्ट कर देना है या फिर टेप्स लगा देनी है। टेप भी लगा सकते हो या फिर आप स्टिक भी कर सकते हो ताकि वो खुल ना जाए। प्रिंटिंग ऑन क्लोथ्स, अभी क्या करना है आप लोगों को, कपड़े के ऊपर प्रिंटिंग करना है। In the lesson the plant fairy you saw designs of flowers and leaves made on cloth. आपने देखा था प्लांट फेरी चैप्टर में कि लीव्स और फ्लावर्स की डिज़ाइंस कपड़े के ऊपर होती है, देखा था ना स्टूडेंट्स आप लोगों ने पिक्चर्स में? Yes, you too can make some designs using cut vegetables. आप वेजिटेबल्स को कट करके भी डिज़ाइंस बना सकते हो। कट अ कॉलीफ्लावर और lady finger, apply colour on the cut face. जहाँ पर आपने कॉलीफ्लावर और लेडी फिंगर को कट किया है वहाँ पर आप लोग क्या, आप लोगों को क्या अप्लाई करना है, कलर लेना है। And make prints on the piece of paper और clothes to make your own design. फिर आप अपने तरीके से कोई भी डिज़ाइंस बना सकते हो। पेपर के ऊपर आप जो भी वेजिटेबल कट किया है उसके ऊपर कलर अप्लाई करके कोई भी डिज़ाइन बना सकते हो जो आपको पसंद हो। Fill the colour, make designs with various fruit. आप लोगों को एनी फ्रूट जो आपको पसंद है वो फ्रूट लेकर यहाँ पर कोई भी डिज़ाइंस आप बना सकते हो, आप उसकी प्रिंट यहाँ पर कर सकते हो। So student, our chapter number 23 beautiful clothes is finish here. So we'll see the new words, hard words and our workbook part in next video. Okay students, bye bye, thank you.